Hello dear students, welcome back to my YouTube channel science with Ratika. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और रेडी होंगे नए टॉपिक के लिए। तो चलिए आज की वीडियो में हम लोग देखते हैं activity 6.3 ऑफ क्लास सेवेंथ। हम लोग class seven chapter number 6 physical and chemical changes के एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। लास्ट वीडियो में मैंने activity 6.1 और 6.2 को डिस्कस किया था, जिसमें मैंने बताया था कि reversible and irreversible physical changes क्या होते हैं। अभी 6.3 के थ्रू मैं आपको समझाऊंगी कि physical changes reversible टाइप का जो होता है वो किस तरीके से वर्क करता है। ठीक है, तो यहाँ पे इस एक्टिविटी में हम लोग क्या करेंगे, we will take a beaker. ठीक है, एक बीकर लेंगे, उसमें हम आइस के छोटे-छोटे करके क्यूब्स रख देंगे। ठीक है, कुछ देर के लिए इसको ऐसे ही मेल्ट होने देंगे और तब तक वेट करेंगे जब तक इसमें आइस प्लस वाटर वाली कंसंट्रेशन आ जाएगी, मतलब थोड़ा सा आइस मेल्ट भी हो जाएगा और आइस रहेगा भी। ठीक है, इसके बाद हम एक सोल्यूशन बनाएंगे जिसको हम कहेंगे फ्रीजिंग मिक्सचर। फ्रीजिंग मिक्सचर एक वो मिक्सचर होता है जिसमें होता है आइस प्लस कॉमन सॉल्ट। ठीक है, आइस और सॉल्ट एक साथ होने की वजह से क्या होता है, ये फ्रीज करने में हेल्प करता है, किसी चीज़ को जमाने में हेल्प करता है, राइट। अब इस वाली कंडीशन में जब आइस और वाटर दोनों ही हैं, इस पूरे बीकर को उठा के हम रख देंगे यहाँ पे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे हमें फ्रीजिंग मिक्सचर यहाँ पे रखना है। ठीक है, फ्रीजिंग मिक्सचर अभी मैंने आपको बताया ये क्या होता है, सॉल्ट प्लस आइस। इसमें जब हम ये वाले बीकर रखेंगे तो बीकर में जितना भी वाटर था और आइस था, अब ये आइस मेल्ट होने की जगह क्या होगा, इसका वाटर फ्रीज होने लग जाएगा, ये जमने लग जाएगा। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे Physical चेंज कैसे हुआ है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि सबसे पहले जो हमारे पास आइस था वो कन्वर्ट हो गया था वाटर में। ठीक है, उसके बाद फ्रीजिंग मिक्सचर में रखने की वजह से वो वाटर दोबारा आइस में कन्वर्ट हो गया। तो this type of change is known as physical change and also reversible type of change, जिसमें एक जो सब्सटेंस है उसको हम दोबारा उसके ओरिजिनल सब्सटेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस एक्टिविटी में हमने देखा Physical चेंज, वो भी reversible टाइप का। देखते हैं नेक्स्ट वाली एक्टिविटी को। अब देखते हैं activity 6.4 को। इसमें हमें क्या करना है, हमको एक कंटेनर में वाटर को बॉईल करना है। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे जब हम नॉर्मली चाय बनाते हैं तो क्या देखते हैं कि वाटर को जब हम बॉईल करते हैं तो थोड़ी देर में बॉईल होने के बाद जितना भी उसका वाटर का, अ, स्टीम होता है, वेपर्स होते हैं, वो ऊपर की तरफ जाने लग जाता है। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे भी कंटेनर के ऊपर हमको सेम ही देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे हमने बीकर रख दिया है। ठीक है, इसमें वाटर बॉयल हो रहा है, इंडक्शन के ऊपर रखा है, इसलिए हमें हीट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो अब देखेंगे यहाँ से स्टीम निकल रहा है। ठीक है, अब ये जो स्टीम निकल रहा है इसको अगर हमें कलेक्ट करना है तो हम क्या लेंगे, एक दूसरा पैन ले लेंगे इसी टाइप का और उसको उल्टा करके इन्वर्टेड पोजीशन में इसी पैन के ऊपर रख देंगे, कुछ इस तरीके से।
इस पैन को हमने इन्वर्टेड पोजीशन में रख दिया है, पूरा कम्प्लीटली टच नहीं करेंगे। अब ये जो स्टीम है ये कलेक्ट होके कहाँ चला जाएगा, इस वाले पैन में। उसके बाद हम जब इस पैन को देखेंगे, ये मतलब दूसरे वाले पैन को जिसको हमने इन्वर्ट करके रखा था, इसको जब हम सीधा करके देखेंगे तो व्हाट वी विल फाइंड, हम देखेंगे इसकी सरफेस में, अंदर वाली सरफेस में वाटर के ड्रॉपलेट्स होंगे। क्योंकि यहाँ पे हीट मिल रहा था इसको तो टेम्परेचर हाई था, इसलिए वाटर से वो स्टीम में कन्वर्ट हो रहा था। यहाँ पे इसको टेम्परेचर हाई नहीं मिल रहा है, यहाँ पे हीट नहीं है तो टेम्परेचर लो है, जिसकी वजह से वही स्टीम दोबारा कंडेंस होके क्या हो रहा है, वाटर के ड्रॉपलेट्स बन जा रहे हैं। इसी प्रोसेस में के थ्रू भी हम देख सकते हैं कि किस तरीके से Physical चेंज यहाँ पर भी हो रहा है और इसको भी हम reversible physical change ही कहेंगे, ठीक है, क्योंकि एक बार वाटर चेंज हो रहा है स्टीम में और स्टीम से वो दोबारा वाटर ड्रॉपलेट्स में ही कन्वर्ट हो रहा है। Now let's see activity 6.5। इसमें हम देखते हैं कि we will take a hacksaw blade, ठीक है। यहाँ पे इमेज में आपको दिखाई दे सकता है कि किस टाइप का, अ, इक्विपमेंट की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। इस वाले पोर्शन को हमको गैस स्टोव के सामने रखना है, जस्ट उसके ऊपर, सो दैट हम इसको गर्म कर पाएँ, ठीक है। गर्म करने के बाद हम देखेंगे that there will be change in the colour of this blade. इस ब्लेड का कलर चेंज हो जाएगा, ठीक है। बहुत ध्यान से पकड़ना है, गर्म अपने हाथों में नहीं लगाना है, ठीक है। अब हम देखते हैं जैसे ही इस ब्लेड को हम फ्लेम के सामने से हटाते हैं तो क्या होगा, इसका कलर बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, जैसा ओरिजिनल कलर होता है, ठीक है। तो इससे भी हमको Physical चेंज समझ में आता है कि क्या होगा Physical चेंज में, इसमें भी चेंज इन कलर होता है, ठीक है। तो चेंज इन कलर का मतलब जैसे ही हम इसको गर्म करने के लिए रखेंगे तो ये रेड कलर का हो जाएगा और जैसे ही इसको हम हटाएंगे फ्लेम के ऊपर से तो ये अपने ओरिजिनल कलर में आ जाएगा। तो इन सब चीज़ों के थ्रू हमको समझ में आता है कि ऐसी प्रॉपर्टीज़, ठीक है, इनको हम Physical changes कहते हैं। जब हमको Physical प्रॉपर्टीज़ में कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि उसका कलर हो गया, शेप हो गया, साइज़ हो गया, ठीक है, इन सब चीज़ों में जैसे ही चेंज आता है तो हम कहते हैं कि ये Physical चेंज हुआ है, ठीक है। वेयर एज Chemical चेंज हम तब बताते हैं जब कुछ Chemical रिएक्शन हो रहा हो या कोई नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन हो रहा हो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, अ, जो भी Chemical changes से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं उन सबको। अगर अभी तक आप लोगों ने activity 6.1 और 6.2 नहीं देखा है तो आप यहाँ पे जो लिंक शो हो रहा है यहाँ से देख सकते हैं और इस पूरे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं इस नेक्स्ट वाले लिंक से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, take care and thanks for watching.